ब्लैक होल के बारे में आप जितना भी जानते हैं, यह कम है, क्योंकि आए दिन अंतरिक्ष के ग्रह नक्षत्र और तारों आदि में बड़े और आकस्मिक बदलाव होते रहते हैं और हजारों ब्लैक होल बनते बिगड़ते रहते हैं। कहा जाता है कि हमें रोज आसमान में दिखने वाला तारा भी अपने अंतिम समय में ब्लैक होल ही बन जाता है, जहां अनंत गहराई और अंधकार के अलावा कुछ नहीं है। खगोलीय घटनाओं को बेहद नजदीक से ट्रैक करने वाली संस्था nasa ने हाल के दिनों में के अंतरिक्ष का दानव यानी ब्लैक होल की डरावनी आवाज रिकॉर्ड की है, जो हम आपको आगे वीडियो में सुनाने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि वीडियो में दी गई सारी जानकारी आप तक पहुंच सके और isro के वैज्ञानिकों की मेहनत और प्रयास के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय isro जरूर लिखें। दोस्तों, इस आवाज को सुपरसोनिक साउंड क्वालिटी के साथ सुनने पर इसकी विशालता और भयावहता का अंदाजा लगाया जा सकता है। ब्लैक होल से आने वाली आवाजें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। एक स्टडी में कहा गया है कि ब्लैक होल में गूंजने वाले आठ नई आवाजों के बारे में पता लगाया गया है। इन गूंजने वाली आवाजों को ब्लैक होल बाइनरीज का नाम दिया गया है। शोधकर्ताओं ने इको करने वाले ब्लैक होल सिस्टम का भी पता लगाया है। ब्लैक होल से निकलने वाली ये आवाजें काफी डरावनी सुनाई पड़ती हैं। रिपोर्ट में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इन आवाजों के जरिए आकाशगंगा के विकास में ब्लैक होल की भूमिका के बारे में भी पता चलता है। ब्लैक होल की बात करें तो यह गुरुत्वाकर्षण बल का खिंचाव इतना मजबूत होता है कि यह प्रकाश को भी अवशोषित कर लेता है। यह space में वह जगह है जहां अंधकार के सिवा कुछ भी नहीं होता। यहां भौतिकी का कोई भी नियम काम नहीं करता। इसमें इतनी गहराई है कि जो अंदर गया वह कभी नहीं बच पाता। ब्लैक होल अक्सर ज्यादा गर्म गैस और धूल से घिरे होते हैं। nasa के मुताबिक जब एक ब्लैक होल में कोई सामग्री जाती है तो तेज एक्सरे लाइट उत्पन्न होती है। इसके बाद ब्लैक होल से इको या गूंज की आवाज सुनाई देती है। यही इको हमें आकाशगंगा के बनने में ब्लैक होल की भूमिका के बारे में बताता है। नई स्टडी में कहा गया है कि ब्लैक होल से जुड़े जिन आठ सिस्टम्स की पहचान की गई है, उनमें शोधकर्ताओं ने पाया कि ब्लैक होल का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से पांच से पंद्रह गुना तक अधिक था। साथ ही सभी ब्लैक होल सूर्य और सूर्य के सरीखे बड़े तारों के अंत से बने थे। ब्लैक होल ब्रह्मांड का एक ऐसा क्षेत्र है जहां सिर्फ और सिर्फ अंधकार होता है। यहां गुरुत्वाकर्षण इतना मजबूत होता है कि कोई भी कण या यहां तक कि विद्युत चुंबकीय विकिरण जैसे प्रकाश भी इससे बच नहीं सकता है। ब्लैक होल तमाम चीजों को अपने में समा लेता है। यहां भौतिक शास्त्र का कोई भी नियम लागू नहीं होता। समय और स्थान से भी इसका कोई वास्ता नहीं है। अगर सरल भाषा में समझें तो जिस तरह हम किसी वस्तु को अंधेरे में देखना चाहते हैं तो उसकी ओर लाइट जलाते हैं, वहाँ से प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आँखों पर पड़ता है और वह वस्तु हम देख पाते हैं। लेकिन ब्लैक होल में यह नियम काम नहीं करता। यहाँ लाइट जलाने के बाद भी गुप्त अंधेरा का साम्राज्य कायम रहता है। तो चलिए अब हम आपको ये ब्लैक होल की भयानक आवाज़ सुनाते हैं। दोस्तों, यही थी वो आवाज़ जो सुनने में इतनी भयानक और डरावनी है। सामान्य सापेक्षता का सिद्धांत बताता है कि ब्रह्मांड में ब्लैक होल बनाने के लिए भौतिकी से दूर नए आयाम और दुर्लभ खगोलीय घटनाएँ जिम्मेवार होती हैं। कई मायनों में ब्लैक होल एक आदर्श ब्लैक बॉडी की भांति काम करता है, क्योंकि यह प्रकाश परावर्तित नहीं होता है। ब्लैक होल को प्रत्यक्ष रूप से देखना असंभव है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल की अधिकता के कारण ब्लैक होल ढूंढना काफी मुश्किल है। ब्लैक होल के ब्रह्मांड की ऐसी चीज है जिसके बारे में हमें सीधे सीधे कभी कोई जानकारी नहीं मिली। अब तक हमें उनके बारे में जो भी पता चला, वह उनके आसपास की गतिविधियों से ही पता चल सका है। अभी तक ब्लैक होल के घुमाव यानी कि स्पिन की गति के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, लेकिन खगोलविदों ने इस बात का पता लगा लिया है कि हमारी गैलेक्सी में जो ब्लैक होल स्थित है, वह कितनी तेजी से घूम रहा है। जिस ब्लैक होल की स्पिन की गति निकाली गई है, उसका नाम चार एक पाँच चार तीन चार है, जो एक तारे का चक्कर लगा रहा है और यह हमारी पृथ्वी से लगभग चौबीस हजार सात सौ प्रकाश वर्ष दूर है। यह हमारे सूर्य से नौ दशमलव चार गुना बड़ा है और यह एक सुपरमासिव ब्लैक होल नहीं है। ज्यादातर भौतिकविदों का मानना है कि ब्लैक होल जब एक बिंदु पर सिमट आते हैं तो वे सभी तीन बातों को छोड़ एक से होते हैं। ये तीन बातें हैं, उनका भार, उनका आवेश और उनका घुमाव। वैसे तो ब्लैक होल सैद्धांतिक तौर पर धनात्मक और ऋणात्मक आवेश वाले हो सकते हैं, यदि वे केवल न्यूट्रॉन और प्रोटॉन से ही बने हों तो, लेकिन ब्रह्मांड में संभवतः उनका आवेश शून्य होता है। लेकिन अब तक शोधकर्ताओं के लिए ब्लैक होल का घुमाव यानी उनकी स्पिन को नापना बहुत मुश्किल काम था। लेकिन अब ऐसा लगता है कि शोधकर्ताओं को इस मामले में भी सफलता मिल गई है। वैसे तो अंतरिक्ष में अन्य मौजूद पिंडों के जैसे ब्लैक होल भी अपनी धुरी पर घूमते हैं, यानी कि स्पिन करते हैं, लेकिन ग्रहों और तारों के जैसे उनकी स्पिन को सीधी तरह से नापा नहीं जा सकता है। इसके लिए खगोलविद प्रोक्सीज पर निर्भर करते हैं।
यह पदार्थ का वह बादल होता है जो ब्लैक होल के इवेंट होराइजन की ठीक बाहर ब्लैक होल का चक्कर लगा रहा होता है। इवेंट होराइजन वह क्षेत्र होता है जिसके आगे प्रकाश सहित हर पदार्थ को ब्लैक होल खुद के अंदर खींच लेता है। ये पदार्थ के बादल केवल उस ब्लैक होल की स्पिन के प्रभाव से ही घूमते हैं। यह पदार्थ कितनी तेज घूम रहा है, इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ब्लैक होल का कोणीय आवेग क्या होगा, यानी कि स्पिन की गति या क्या होगी। डॉट दो चार सात शून्य शून्य प्रकाशवर्ष दूर के बादल आसानी से और स्पष्टता से दिखाई नहीं देने वाले थे। इसलिए खगोलविदों के पास यह विकल्प नहीं था कि वे इवेंट होराइजन के पास के इन बादलों का पूरा सर्किट देखकर स्पिन का पता लगा पाते। इसके बजाय खगोलविदों ने इवेंट होराइजन के पास से आने वाली एक्स विकिरणों की चमक को मापा। ये विकिरण उस धूल और गैस से आ रही थीं जो इवेंट होराइजन के पास बहुत तेज गति से घूम रही थीं। इसी चमक से उनकी गति का पता चल सका। इससे उस ब्लैक होल की स्पिन की गति का भी अंदाजा हो गया। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और isro के वैज्ञानिकों की मेहनत और प्रयास के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय isro जरूर लिखें।